bihar congress के तेवर कम नहीं हो रहे हैं। बीजेपी पर पार्टी नेताओं का हमला जारी है। bihar congress के कार्यकारी अध्यक्ष kaukab qadri ने बीजेपी के फायर ब्रिगेड नेता व केंद्रीय राज्य मंत्री गिरिराज सिंह पर जबरदस्त पलटवार किया है। इतना ही नहीं, उन्होंने कड़ी चेतावनी भी दी है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस आलाकमान rahul gandhi के खिलाफ अनाप शनाप बयान देने से गिरिराज सिंह बाज आए। bihar congress के kaukab qadri ने केंद्रीय राज्य मंत्री को चेताते हुए कहा कि यदि इस तरह का बयान गिरिराज सिंह देते रहे तो उनके खिलाफ आंदोलन किया जाएगा। जगह जगह कांग्रेस की ओर से उनका विरोध किया जाएगा। उन्होंने कहा कि rahul gandhi की लोकप्रियता किसी से छुपी नहीं हुई है। उन्होंने यह भी कहा कि rahul gandhi देश भर के युवाओं व आम जनता के हीरो हैं। तीनों राज्यों में मिली जीत से उनका कद काफी बढ़ा है। ऐसे में बीजेपी उनकी बढ़ती लोकप्रियता से घबरा गई है और गलत बयानबाजी कर रही है, लेकिन यह चलने वाला नहीं है। गौरतलब है कि केंद्रीय राज्य मंत्री गिरिराज सिंह दिल्ली से पटना पहुंचने के बाद कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष rahul gandhi पर बरस पड़े। उन्होंने खासकर राफेल मामले को rahul gandhi को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि वे सदन से लेकर सड़क तक राफेल पर अपने बयान बदलते रहते हैं। अब चुनाव आयोग को भी ऐसी राजनीतिक पार्टियों पर सोचना चाहिए जो चुनाव जीतने के लिए इस तरह के झूठे अफवाह से जनता को भ्रमित करते हैं। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि राफेल पर कांग्रेस समेत तमाम विपक्ष को माफी मांगनी चाहिए। सभी ने देश को गुमराह किया और सेना के मनोबल को कमजोर किया है। उन्होंने इस दौरान कांग्रेस पार्टी की मान्यता पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग को ऐसी पार्टी की मान्यता पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना चाहिए। चुनाव आयोग को राजनीतिक पार्टी के लिए कुछ तय करने की जरूरत है। ऐसे राजनीतिक पार्टी की मान्यता पर चुनाव आयोग को सोचना चाहिए जो चुनाव जीतने के लिए इस तरह के झूठे अफवाह से जनता को भ्रमित करते हैं। इसके बाद शनिवार को कांग्रेस ने kaukab qadri ने गिरिराज सिंह पर पलटवार ही नहीं किया, बल्कि कड़ी चेतावनी भी दी। इसके अलावा गिरिराज सिंह राम मंदिर निर्माण को लेकर भी बोले। उन्होंने कहा, राम मंदिर बनना चाहिए और राम मंदिर जरूर बनेगा। राम मंदिर देश के 100 करोड़ जनता और प्रभु राम के पुरुषार्थ के बल पर बनेगा। उन्नीस में हजरत साहब का बाल खो जाए तो देश में भूचाल आ जाता है, राजनीतिक हड़कंप मच जाता है, बड़े बड़े शख्स की कुर्सियां हिलने लगती हैं और फिर हजरत साहब का बाल मिल भी जाता है। लेकिन कश्मीर में सात लाख हिंदुओं को भगाया जाता है, हमारी बहू और बेटियों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है, फिर भी तत्कालीन सरकार के चेहरे पर शिकन तक नहीं आई। पटना से बिफोर प्रिंट की रिपोर्ट। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।